हेलो फ्रेंड्स असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं सरदियों के लिए खास मुर्ग यखनी और जिसे चिकन सूप भी कहते हैं या फिर चिकन शोर्बा भी कहते हैं और यह बनाना बहुत ही असान है और पीने में बहुत ही डिलेशन है ब प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो सबसे पहले हम इसमें डाल देते हैं तीन टेबल स्पून कुकिंग ओल मैंने यहाँ पर ऑली ओल यूस किया है तो तेल को हमने अच्छे से गरम करने को रखा हुआ है और इसमें हम चिकन के पीसे डाल देंगे यहाँ पर हाफ केजी हमने आदा किलो चिकन लिया है अड्डियों के साथ में और चिकन को हम तेल में अच्छी तरीके से भून लेंगे इस तरीके से कि सारे चिकन के पीसे इसको हमने डाल दिया है चमट की मदद से हम इस तरीके से इसको अच्छी तरीके से चला लेंगे एक गδ हे दो से तीर मिनट के लिए हम ने उच्छी तरीके से चला तो यहाँ अभर अब हम सारे नहीं हूं टालेंगे कि यहाँ पर हमने екट लासा बसे जलाओ और आप चाहें तो नौर्मल वाला लेसून जो हो तो ले सकते हैं लेकिन अभी season है हरे लेसून का तो हम इसमें 2 दंठल हम इसमें यहां तक के डाल दिए लेसून की पत्ती जो होती है इसको कट करके हमने इसमें डाल दिया है और यहां पर हमने लिया है एक प्याज मोटे स्लास में कटा हुआ इसको भी हम डाल देते हैं और यहां पर हम ने थोड़े से पुधीने के प्ते लिए हैं इसको हाथ होसी तौड़कार डाल देंगे ब् Labour स्थूर्ण प्तिंहें बा। तोड़े से दनिया के पत्ते हमैं लिए बहुत ही अच्छा था यखनी का और यहां पर हमने दो इंच का तुकड़े का द्रक लिया है इसको हम कूट लेंगे कट नहीं करेंगे से इसको भी हम डाल देते हैं और यहां पर हमने लिया है एक तुकड़ा दाल चीनी और एक बड़ी लाइची यानि की काली लाइची जिसे काली मिर्च के दाने लिये हैं और हाफ टीस्पून शाज जीरा लिया है और हाफ टीस्पून नॉर्मल जीरों जो होता है वह हमने यहां पर लिया है इसको भी डाल देते हैं और यहाँ पर हम चिकन स्टॉक डालेंगे चिकन क्यूब जिसे कहते हैं ये इसको हाथों से मसल कर इस तरीके से डाल दें और अब हम इसमें डाल देते हैं नमक, नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें, कम जाद अपने हिसाब से कर लें नमक को, और अब हम इसमें डाल देंगे, एक चोथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, हल्दी बिल्कुल जरह से ड और उसमेंगे पानी डालेंगे तो लगबाग एक से देड लिटर हम चाहिए पहलें Kevin स्प्सक्राइस में दॉलShub लोग लिटर को जाल दिया है और पानि या पेल दो नूसरा और बहुती मज़्यदार पर पीद का त्यार होगा चिकन का यखनी जो होता है यह बहुत ही डिलिशस होता है तो आप एक बाद जरूर ट्राइ करें इससे बनाने के लिए बहुत ही बढ़ियां तरीके से बनती है तो अब हम स्परेट कुकर का ढखकन लगा देते हैं और इसको 5-6 सीटी आने तक अच्छी तरीके से पका लेते है और यहां पर 6 सीटी हो चुकी है तो अब हम रेशर कुकर को खोल देते हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़ियां हमारी चिकन यखनी बनकर तयार हुई है और इसकी खुश्बू तो बहुत ही लाजवाब है तो एक बड़ी सी छलनी हमने यहां पर ली है और नीचे ए चान लेंगे अच्छी तरीके से ताकि जो खड़े मसाले हैं वह अलग हो जाएं तो चिकन को भी इस तरीके से हम छलनी में चान लेंगे और सारस टॉप देखिए नीचे पैन में निकल चुका है हमारा सूप बढ़ियां सा यखनी जो होता है वह पैन में निकलकर अच्छी इसको वेश्ट नहीं करेंगे बिल्कुल भी चिकन सूप के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा तो इस तरीके से इसको थोड़ा सा जाड़ दें ताकि सारे मसाले जो है वह अलग हो जाएं चिकन को इस तरीके से हम बॉल में रखेंगे तो अब भी एक बार जरूर ट्राइ करें इसे सर्दियों का मौसम है और यह बहुत ही मज़ेदार बनता है तो इसमें अब हम चिकन के उपर से यकनी डालेंगे यह हमारा एक चिकन सूप को बॉल तयार हो चुका है तो इसी तरीके से हम दूसरा बॉल भी तयार कर लेंगे इसमें भी हम चिकन डालेंगे जब भी सर्दियों में आपको हलकी भूक लगी हो तो सर्दियों में इसे जरूर बनाएं और बहुत ही बढ़ियां यह चिकन यकनी बनती है तो एक बार जरूर ट्राय करें तो यह देखिए इसमें हमने बॉल में चिकन डाल दिया है उपर से यकनी डाल देते हैं तो यह देखिए दो बॉल हमारे सूप के तयार हो चुके हैं तो अब बारी आती है इसको गार्निश करने की तो यहाँ पर हम उबले हुए अंडे लेंगे यहाँ पर हमने आदा आदा अंडे दोनों बॉल में रखे हुए हैं इसको गार्णिश करेंगे और उपर से हम काली मिर्च का पाउडर याली ब्लेक पेपर का पाउडर उपर से छिड़क देंगे अब पुदीने के पत्ते से हम इसे गार्णिश करेंगे तो यह हमारी चिकन यखनी बनकर तयार है तरदियों के लिए खास तो अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे जरूर बताएं यह रेसिपी आपको कैसी लगी यह वीडियो आपको कैसी लगी अपने दोस्तों से और फैमली में इससे शेयर जरूर करें इस वीडियो को